नमस्ते व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो गाइस उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। तो गाइस आज हम बात करेंगे एक सीएनजी WagonR की जो मेरे पास है, मैं खुद ड्राइव करता हूं और it's almost तीन साल हो गए हैं मेरे पास इस गाड़ी को। तो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, ये गाड़ी ऑलमोस्ट एक्सपायर्ड होने वाली है। ये जुलाई दो हज़ार सात मॉडल है जो कि अभी जुलाई दो हज़ार बाईस में एक्सपायर हो जाएगा। पेट्रोल वेरिएंट है, सीएनजी रिट्रोफिटेड है, लेकिन इस गाड़ी को मैंने तीन साल चलाया है, बहुत ही अच्छी रनिंग है, रनिंग कॉस्ट इसकी है जो मुझे लगती है, और इसके कुछ खूबियां हैं, कुछ प्रोस पॉइंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। उसी के लिए मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रहा हूं। तो गाइस पहले मैं आपको अपनी गाड़ी दिखा देता हूं। जो आप देख रहे हैं मेरे बैक साइड में गाड़ी खड़ी है, ये मेरे पास WagonR है, two thousand seven model, July month, C N G retrofitted बाहर से। ग्रीन सीएनजी उस टाइम नहीं आती थी तो मैंने बाहर से रिट्रोफिट किया हुआ है। Almost five to six years इसमें सीएनजी रिट्रोफिटेड के हो गया है, लेकिन अभी तक ये गाड़ी बहुत ही अच्छी चल रही है टाइम टू टाइम मेंटेनेंस होने के बाद। तो मैं आपको बताता हूँ, अगर आप लोगों के पास WagonR है, आप उसमें सीएनजी लगाने की सोच रहे हैं, या आप कोई पुरानी WagonR ख़रीदने का प्लान कर रहे हैं, या कोई अच्छी बजटेड में गाड़ी आप वन लाख से नीचे कोई गाड़ी ख़रीदना चाहते हैं, तो आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। इसीलिए मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ। आप वीडियो एंड तक देखते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो मैं आपको गाड़ी की कुछ डिटेल्स और गाड़ी का कुछ अराउंड आपको शो करता हूँ। सो गाइस ये गाड़ी है WagonR CNG जो बाहर से रिट्रोफिटेड है और आप देख सकते हैं टू थाउजेंड सेवन मॉडल है। काफ़ी तीन साल से मैं चला रहा हूँ, मैंने इसको काफ़ी मेंटेन भी किया हुआ है। आ, मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये ऑलमोस्ट मैंने अराउंड नाइन्टी थाउजेंड के अप्रोक्स ड्राइव भी कर दी है गाड़ी। मैं आपको दिखा देता हूँ अभी नाइन्टी टू थाउजेंड मैं ऑलरेडी ऑलमोस्ट इसको ड्राइव कर चुका हूँ। रिट्रोफिटेड सीएनजी है, टोमेस्टो मैंने सीएनजी लगवाई हुई है। मैं आपको दिखा देता हूँ बाहर से भी। गाड़ी की परफॉर्मेंस में कोई इशू नहीं है, गाड़ी बहुत ही अच्छी। ये देखिए आप इसमें, ये अगर आप देख पा रहे हो तो हाँ, टोमेस्टो जो सीएनजी किट है मैंने इसमें इंस्टॉल की हुई है, रिट्रोफिटेड है, ऑन पेपर्स है और ऑलमोस्ट गाड़ी में सीएनजी लगे हुए तीन साल के करीब हो चुके हैं, लेकिन गाड़ी अभी भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे रही है। जस्ट आपको टाइम टू टाइम सर्विस का ही इसका ध्यान रखना होता है सीएनजी लगने के बाद। गाड़ी आपने देखी, गाड़ी की कंडीशन भी काफ़ी अच्छी है। अभी जस्ट गाड़ी को मैं रीसेल कर रहा हूँ और रीसेल वैल्यू मेरे को ट्रू वैल्यू पे बहुत अच्छी दी गई है, ninety two thousand. After market अगर मैं बाहर मार्केट में देखता हूँ तो बाहर मार्केट में मुझे maximum fifty to sixty thousand ही इसकी वैल्यू मिल रही है।
तो गाइस गाड़ी के इंटरनल फुटेज है जो गाड़ी के इंटीरियर आप देख सकते हैं। इसमें मैंने चारों पावर विंडो आफ्टर मार्केट लगवाई हैं, पावर स्टीयरिंग आता है, टैकोमीटर नहीं आता है। इधर राइट साइड में आपको टेम्परेचर मीटर और इधर आपको फ्यूल मीटर शो कर रहा है। सॉरी, पेट्रोल गाड़ी में बहुत ही कम रखता हूँ क्योंकि सीएनजी में चलाने की काफ़ी आदत हो चुकी है। और ये आप देख सकते हैं बैक साइड से काफ़ी स्पेस मिलता है गाड़ी में, कोई स्पेस का सच इश्यूज नहीं आते हैं। और व्यूइंग एंगल भी बहुत अच्छा है क्योंकि मिरर्स काफ़ी बड़े हैं गाड़ी में। आपको जैसे पता है WagonR टॉल बॉय डिज़ाइन होती है। तो चलिए मैं आपको अभी गाड़ी थोड़ा ड्राइव करके दिखाते हैं। अभी आप देखेंगे तो ये ऑलरेडी एक सीएनजी पे मैंने की हुई है गाड़ी, अभी गाड़ी सीएनजी पे ही चल रही है और मैंने स्टार्ट है और ऑलमोस्ट मेरा एसी भी ऑन है। पहले हम एसी ऑफ करके गाड़ी को ड्राइव करते हैं। तो जस्ट शिफ्टिंग the gear, तो आप देखेंगे बहुत ही लाइट, मैंने अभी बिल्कुल आप देख पाएंगे तो अगर मैंने बिल्कुल भी एक्सीलेटर नहीं दबाया हुआ है और जस्ट क्लच छोड़ी हुई है और गाड़ी बहुत ही प्यारे तरीके से मूव हो रही है। तो ये मुझे अच्छी बात लगती है। अल्टो अगर आप ऐसे चलाएंगे तो नहीं चलेगी, लेकिन WagonR चलेगी। और ये देखिए आप पिकअप देखिए गाइस, बहुत ही बढ़िया पिकअप मुझे मिलता है इस गाड़ी में, चलाने में बहुत मज़ा आता है। बेचने का रीज़न यही है कि ऑलमोस्ट एक्सपायर होने वाली है, इसीलिए मैं इसको जस्ट सेल करने का मेरा प्लान है। अदरवाइज़ गाड़ी को बेचने का मेरा अभी कोई मूड नहीं है। लेकिन ऑलमोस्ट जुलाई दो हज़ार बाईस में एक्सपायर्ड हो जाएगी, तो कोई फ़ायदा नहीं इसको आगे रखने का, स्क्रैप हो जाएगी। और अभी हम जस्ट मैं एक आपको दिखाता हूँ, एक हल्का सा फील होता है। अभी मैंने जस्ट इसका एसी ऑन कर दिया है। अभी इसमें पिकअप में हल्का सा लैग आ गया है, वो पिकअप नहीं रहा जो अभी जस्ट एसी ऑफ करने का था, लेकिन अभी भी बहुत अच्छी स्मूथ रनिंग गाड़ी की अभी भी स्मूथ है, कोई मेरे को प्रेशराइज्ड फीलिंग नहीं होती इसको चलाने में। तो WagonR को अगर आप लोग प्लान कर रहे हैं, ओल्ड WagonR या वन लाख से नीचे आपका बजट है, तो मैं आपको इस गाड़ी को फुल्ली रिकमेंड करता हूँ। फैमिली के लिए, सिटी ड्राइव के लिए, डेली अप एंड डाउन के लिए, अगर आप वन लाख तक का आपका बजट है, सेकंड हैंड गाड़ी आप ढूंढ रहे हैं तो गो फॉर it, क्योंकि ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। बस गाड़ी को आपको कैसे चेक करना है, कैसे आपको पुरानी गाड़ी लेते हुए क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए, वो आपको मैं एक और वीडियो आपके साथ बना दूंगा, शेयर कर दूंगा आपके साथ, ताकि उसको आप देख के आपको पता लगे कि आपको पुरानी गाड़ी अगर आप ले रहे हैं तो उसमें क्या क्या चीज़ आपको नोट करनी चाहिए। ये चीज़ें आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। बाकी मैं और डिटेल्स आपके साथ अभी शेयर करता हूँ, अपना पर्सनल ओपिनियन जो मेरा रहा है गाड़ी के अंदर। तो मैं इसको ट्रू वैल्यू पे देने का प्लान कर रहा हूँ। रीसेल वहाँ पे मुझे ज़्यादा अच्छी वैल्यू मिल रही है, रीज़न यही है। गाड़ी मैंने बहुत संभाल के रखी है तो गाड़ी की कंडीशन बहुत ही अच्छी है, आप लोगों ने वीडियो में देख ही लिया होगा। बाकी रही बात इसकी कॉस्टिंग की, तो रनिंग कॉस्ट मेरे को अराउंड टू रुपीज़ पर किलोमीटर आता है विद एसी। ये बहुत ही अच्छे एवरेज है। मेरा डेली का drive twenty six to thirty thirty kilometres max होता है मेरा डेली का ड्राइव, तो मेरे लिए काफ़ी अच्छी रनिंग कॉस्ट इसकी आती है, बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव पड़ती है मेरे लिए। और इसीलिए मैं दोबारा भी प्लान मारुति की ही गाड़ी कर रहा हूँ। सेलेरियो के लिए वेट कर रहा था, लेकिन सेलेरियो अभी नहीं पसंद आई है, तो मैं अभी WagonR cng पे दोबारा नहीं जाना चाहता हूँ उसकी बिल्ड क्वालिटी के चलते, क्योंकि अभी मैं जस्ट न्यू गाड़ी लेने का प्लान कर रहा हूँ, तो मैं नहीं चाहता कि मैं न्यू गाड़ी में पैसा लगाऊँ और वो भी एक लो क्वालिटी के साथ। तो लो बिल्ड क्वालिटी के चलते मैं टाटा टियागो सीएनजी का वेट कर रहा हूँ। आप लोगों को ये राय कैसी लगती है कि टाटा टियागो के लिए वेट करना फ़ायदेमंद है या मेरे को WagonR सीएनजी ही ले लेनी चाहिए? क्योंकि सभी एवरेज के लिए अगर माइलेज के लिए बात करें तो सब कह रहे हैं कि आप टाटा टियागो सीएनजी का वेट तो करें, लेकिन वो माइलेज शायद उतना नहीं देगी। बट आज के टाइम माइलेज ही ओनली मायने नहीं रखती, बिल्ड क्वालिटी भी होना बहुत ज़रूरी है, जो कि WagonR में बिल्कुल भी नहीं है। आप लोगों की इसमें क्या राय है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप। बाकी गाड़ी जो अभी मैं चला रहा हूँ उसके लिए WagonR बहुत अच्छी है। अगर आप लोग पुरानी गाड़ी WagonR लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, बहुत बेनिफिट है गाड़ी में, कोई इशू नहीं है। आप अच्छी रनिंग कॉस्ट निकाल सकते हैं, सिटी ड्राइव के लिए काफ़ी अच्छी है। इंटरनल स्पेस भी काफ़ी अच्छा है गाड़ी में, आप ड्राइव करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। बस कुछ चीज़ें होती हैं जो आपको गाड़ी लेने से पहले देख लेनी चाहिए। इंजन कैसा है, सस्पेंशन, स्टीयरिंग, इसमें पावर स्टीयरिंग आता है। Power windows L X I model में ही नहीं आता है, we x I model में ही आता है, तो पावर विंडोज़ आपको नहीं मिलेंगे। ये एल एक्स आई है और इसमें सिर्फ आपको पावर स्टीयरिंग मिलता था, तो पावर स्टीयरिंग आपको मिलेगा। बाकी एसी बहुत अच्छा है इस गाड़ी का, अल्टो से बहुत ही अच्छी गाड़ी है। अल्टो और WagonR में माइलेज ऑलमोस्ट सेम है, बट आपको अगर कहूँ मैं जो रिलायबिलिटी है ड्राइविंग की, ये सीएनजी के लगाने के ऊपर भी डिपेंड करता है। इसमें जो टोमेस्टो की मैंने सीएनजी लगवाने उसका रीज़न यही था कि इसमें बहुत अच्छी माइलेज मेरे को देती है, साथ में रनिंग भी बहुत स्मूथ है, आ, बिल्कुल भी लैगिंग नहीं होती है गाड़ी में। पिकअप बहुत अच्छा है एसी पे या नॉन एसी पे। एसी पे थोड़ा बहुत हल्का फील होता है लेकिन इतना नहीं। तो गाइस इस वीडियो में यही सब कुछ था, आपको अपनी गाड़ी के सारी हिस्ट्री शेयर कर रहा था, यही मैंने शेयर किया आप लोगों के साथ। आपको वीडियो कैसे लगी वो आप मुझे ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। और टाटा टियागो सीएनजी के लिए मुझे वेट करना चाहिए या WagonR को ही बुक कर देना चाहिए, ये भी बताइएगा। Thank you, bye bye, मिलते हैं अगले वीडियो में।